Hi guys, welcome to question bank craft. आज मैं आपको लड्डू गोपाल जी के लिए विंटर स्पेशल शॉल, बूट्स और नैपी बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपने kanhaji के लिए एक शॉल रेडी करेंगे, जिसके लिए देखिए यहाँ पे मैंने वेलवेट के कपड़े को इस तरीके से कट कर लिया है एक रेक्टेंगुलर शेप में। इसकी जो कटिंग है वो आप अपने kanhaji के हिसाब से रख सकते हैं, जिससे उनकी बॉडी जो है अच्छे से कवर हो जाए, उस तरीके से आपको इसको कट करना है। अब यहाँ पे मैंने ये मल्टीपल टेसल वाली लेस ले ली है, जिसमें देखिए बहुत ज़्यादा कलरफुल टेसल्स हैं। और यहाँ पे देखिए इसके चारों तरफ मैं इस लेस को कुछ इस तरीके से स्टिच करूंगी। ये देखिए यहाँ पे आपको इस पे स्टिच लगाना है इसके चारों तरफ। आप सिलाई मशीन का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर हैंड स्टिच भी कर सकते हैं, जो आपको कंफर्टेबल लगे। और अब यहाँ पे देखिए मैं ले रही हूँ वाइट कलर के बीड्स और निडल और थ्रेड की मदद से हम इन बीड्स को इस शॉल पे जगह जगह पे यहाँ पे लगा देंगे। ये जो शॉल है बनाने में काफ़ी आसान है। इसमें आपको कॉर्नर्स पे एक लेस लगानी है और बीचों बीच आप कुछ बीड्स को स्टिच कर सकते हैं, क्योंकि ये हम kanhaji का शॉल बना रहे हैं तो इसे आप जितना अट्रैक्टिव बनाना चाहें उतना बना सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने काफ़ी कलरफुल टेसल वाली लेस का यूज़ किया है। इसमें blue, orange, kingfisher blue, green सभी कलर्स के टेसल्स हैं और आप इसको कुछ इस तरीके से लड्डू गोपाल जी को उड़ा सकते हैं। अब इसके मैचिंग जो है हम एक नैपी और बूट्स भी तैयार करेंगे। नैपी जो है मैं छह नंबर के kanhaji के लिए बनाऊंगी और बूट्स भी अभी मैं आपको इसी वीडियो में बनाना सिखा रही हूँ। यहाँ पे बीड्स के कलर्स भी आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। मैंने व्हाइट कलर के बीड्स का यूज किया है, आप कलर कॉम्बिनेशन अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। बीड्स के साइज भी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, छोटा बड़ा जिस टाइप का आपको लेना है। और लड्डू गोपाल जी के शॉल का कोई इधर साइज नहीं होगा, आपको अपने हिसाब से इसे कस्टमाइज करना है, जो मतलब आपके लड्डू गोपाल जी एकदम अच्छे से ओढ़ पाए उस हिसाब से आपको जो है इसको तैयार करना है। और यहाँ पे लेस बीड्स आप अपनी पसंद के यूज कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। चलिए अब नैपी तैयार कर लेते हैं। तो आइए अब छह नंबर के kanhaji की नैपी तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए देखिए सबसे पहले एक पेपर के ऊपर ड्राफ्टिंग करेंगे। तो यहाँ पे मैंने सिक्स बाय सिक्स इंचेस का ये जो है एक पेपर ले लिया है। पहले हम पेपर पे ड्राफ्टिंग करेंगे, अच्छी सी कटिंग करेंगे, उस हिसाब से हम फिर कपड़े को भी आगे काट लेंगे। इसको आपको इस तरीके से हाफ में फोल्ड कर देना है। और अब यहाँ से देखिए इस तरफ से भी हम इसको ऐसे करके फोल्ड करेंगे तो ये पूरा जो है एक इंच के करीब का आएगा।
और जब हम इसको यहाँ से देखिए, ये एक इंच का है और अब हम इसको यहाँ पे इस तरीके से ओपन करेंगे तो ये दो इंच का आ जाएगा। लाइक दोनों साइड पे एक एक इंच का तो ऑल ओवर दो इंच का आ गया। और ये जो कॉर्नर्स के एक्स्ट्रा वाले पार्ट है, इनको अब हम कट कर देते हैं। इस तरीके से आपको देखिए इनको कट कर लेना है। यहाँ पे अगर आपके लड्डू गोपाल जी छोटे हैं, बड़े हैं, आप सभी साइजेस के लिए बहुत आराम से ये नैपी तैयार कर सकते हैं। अब इस पीस के हिसाब से हम कपड़ा कट करेंगे। तो देखिए ये नैपी होगी किस टाइप की, कुछ इस तरीके से जो है आप kanhaji को इसको पहना सकते हैं। ये देखिए इस टाइप से ये नैपी तैयार होगी। अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैंने फैब्रिक कैसे कट किया है। तो ये देखिए वही वेलवेट का कपड़ा ले लिया है। वेलवेट का कपड़ा यहाँ पे हम इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि ये काफ़ी गर्म रहता है। तो इसके हिसाब से देखिए यहाँ पे मैं ड्राफ्टिंग कर लूँगी और उसके बाद ये कपड़ा भी जो है हम कट कर लेंगे मार्क लगाने के बाद। अब ये यहाँ पे कॉटन का क्लोथ है, ये हमारा अस्तर का कपड़ा हो गया और ये हमारा वेलवेट का कपड़ा हो गया। अब मैं इन दोनों को आपस में स्टिच करने वाली हूँ। तो इनको एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से अच्छे से सेट कर लेते हैं। और अब इसके बाद मैं देखिए इनको साथ में स्टिच करूंगी रिबन के। यहाँ पे मैंने इसके कॉम्बिनेशन में ग्रीन कलर का रिबन लिया है, आप कलर कॉम्बिनेशन अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। और इस रिबन को एज अ पाइपिन मैं यहाँ पे इसके साथ में ही कॉर्नर पे स्टिच लगा दूंगी। ये देखिए यहाँ पे मैंने इसे स्टिच कर लिया है, आप देख सकते हैं। और अब देखिए ये आपको मैं एक और बार दिखा देती हूँ किस तरह से आएगा। इसे हम देखिए दोनों साइड से कुछ इस तरीके से जो है फोल्ड करते हुए लड्डू गोपाल जी को पहना सकते हैं। काफी बड़े साइज के kanhaji की नैपी आपको देख के पता चल रहा है। छह नंबर के kanhaji के लिए आप इसको बना सकते हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने दोनों साइड पे इस तरीके से रिबन को लगा दिया है। और अब kanhaji को पहनाने के बाद आप ऐसे रिबन से इसको टाई कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ से रिबन भी देखिए आप अपने अकॉर्डिंग जो है कलर्स वगैरह चूज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे येलो के कॉम्बिनेशन में ग्रीन को चूज किया है। और ये बहुत ही कंफर्टेबल सी विंटर नैपी kanhaji के लिए बनके तैयार है। कोई भी ड्रेस आप उनको पहना रहे हैं उसके नीचे आप ये पहना सकते हैं, बहुत ही कंफर्टेबल रहेगी, बहुत ही गर्म भी रहेगी। तो अब मैं आपको बहुत ही यूनिक स्टाइल के लड्डू गोपाल के विंटर बूट्स बनाना दिखाऊंगी जो आपने और कहीं तो देखे ही नहीं होंगे। तो चलिए फिर जल्दी से बूट्स भी तैयार कर लेते हैं kanhaji के लिए।
तो आइए अब लड्डू गोपाल जी के लिए बूट्स तैयार करते हैं, जिसके लिए मैंने दो अस्तर के कपड़े और दो वेलवेट के कपड़ों को रेक्टेंगल की शेप में कट कर लिया है। ये आप अपने kanhaji के हिसाब से कट कर सकते हैं। और अब मैं आपको बताती हूँ आपको आगे क्या करना है। यहाँ पे देखिए कलर्स भी आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। हमने पूरा सेट जो है एक ही कॉम्बिनेशन में बनाया है, येलो में ही। तो मैं बूट्स का कलर भी चेंज नहीं कर रही हूँ, मैं येलो में ही रख रही हूँ इसको भी। और अब देखिए मैं पहले आपको बनाना दिखा देती हूँ। आपको ये दोनों कपड़ों को इस तरीके से आपस में अच्छे से सेट करते हुए रख लेना है। इसे हाफ में हम फोल्ड करेंगे इस तरीके से। और अब इसके बाद इसको हम यहाँ पे दो साइड से जो है अच्छे से स्टिच लगाएंगे। एक साइड हमें यहाँ पे ओपन रखना है। सेम वही चीज़ मैं आपको एक और बार बता देती हूँ। देखिए कपड़े को इस तरीके से अच्छे से सेट कीजिए, यहाँ पे इसे हाफ में फोल्ड कीजिए। उसके बाद दो साइड से ही आपको इस पे जो है स्टिच लगाना है, तीसरे वाले साइड पे स्टिच नहीं लगाना है, ये ओपन रखना है। यहाँ पे देखिए दो साइड पे स्टिच लग गया है और जो एक खुला वाला साइड है वहां से इसको सीधा कर लेते हैं। इस तरीके से आप फिंगर्स की मदद से इसको अच्छे से सीधा कर लीजिए। और इसके साथ मैं ब्लू कलर के रिबन का कॉम्बिनेशन यूज करूंगी। और ये देखिए यहाँ पे देखिए रिबन की हमने पाइपिंग दे दी है इसके कॉर्नर्स पे, जैसे आप देख सकते हैं। सेम ये आपको वैसे ही करना है स्टिचिंग करके, जैसे हमने नैपी में भी किया था। और अब देखिए ये चीज़ आपको एकदम ध्यान से देखनी है, क्योंकि अब हम इसको शेप देने वाले हैं। तो यहाँ से इसको इस तरीके से प्रेस करना है और ये जो ये वाला साइड है इसको इसके ऊपर लेते हुए जो है हम स्टिच कर लेंगे। यहाँ पे देखिए इस तरीके से आपको इसे लेते हुए स्टिच कर लेना है। और देखिए मैंने इसको स्टिच करके आगे की तरफ दो पॉम पॉम्स भी लगा दिए हैं। ये लड्डू गोपाल जी के विंटर बूट्स बिल्कुल तैयार हैं। आप एकदम प्रॉपर मेजरमेंट के साथ इसको बनाइएगा, ये बहुत ही सुंदर लगेंगे जब kanhaji इसको पहनेंगे। सो आई होप आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। आज के वीडियो में मैंने आपको लड्डू गोपाल के तीन विंटर डीआईवाईज बनाने सिखाए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ऐसी ही अमेजिंग वीडियोस को देखने के लिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care, Hare Krishna, Radhe Radhe.